दोस्तो चैनल पर सब्सक्राइबर कम है लेकिन वीडियो में बहुत ही दम है दोस्तों। दोस्तों इस वीडियो में हम स्टेट बैंक ओफ इंडिया के सुभा आर्म करेंट एकाउंट को एनलाईज करेंगे कि इसमें एकाउंट ओपेंट करवाने के लिए आपकी क्या इलिज् इसके अलामा इसमें कौन कौन सा benefits आप लोगों को provide गया जाता है तो इन सारे points को हम एक साथ में discuss करेंगे दोस्तों पूरे like proof के साथ में वीडियो को बिल्कुल भी इसकी मत करिएगा क्योंकि ये पूरा वीडियो मैंने बहुत ही study करके बनाया है तो चलिए इसी के साथ में वीडियो सुरू करते हैं दोस्तों इस current account की अगर हम eligibility की बात करें तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूँ कि आपके नाम पर कोई भी एक private limited company होनी चाहिए और इसके अलामा अगर आपका company जो है वो partnership में भी होता है तो भी यहाँ पर चल जाता है लेकिन वो company जो है वो registered होना चाहिए एक तरह से आपके पास में certificate होना चाहिए दोस्तों एक तरह से हम बोल सकते हैं तभी आप इस accounts को open करवा सकते हैं otherwise आप open नहीं करवा सकते हैं इसके अलामा अगर हम features की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर आप लोग को इस account में 20,000 रुपए euros monthly balance maintain करना होगा दोस्तों यहाँ पर एक और point आता है कि अगर आप first year में एक भी रुपीज maintain नहीं कर पाते हैं इसके अलामा आप एक भी रुपीज अगर आप लोगों से इस पर कोई भी चार्ज नहीं लिया जाता है अगर आप लेना चाते हैं तो इसके अलामा दोस्तों cash deposit आप पाच लात रुपए तक non home brand से per day कर सकते हैं इसके साथ साथ दोस्तों इस account में आप लोगो pride premium business debit card provide किया जाता है दोस्तों अगर आप इस debit card के बारे में जानना चाते हैं तो मैंने state bank of india के सारे के सारे debit card के ऊपर एक वीडियो बनाई हुई है link आपको वीडियो की description में मिल जाएगा उस link पर आप click करके वीडियो को देख सकते हैं इसके अलामा दोस्तों इस current account में आप लोगों को free कार्पोरेट internet banking provide किया जाता है इसके साथ दोस्तों monthly statement यहाँ पर आप लोगों को free में provide किया जाता है यहाँ पर आप लोगों से कोई भी चार्ज नहीं लिया जाता है इसके अलामा दोस्तों अगर आप duplicate statement अपने current account में चाहते हो तो उस case में आप लोगो 40 entries का 100 रुपए प्लस GST charges देना होता है इसके अलामा दोस्तों जो मैंने बताया आप लोगों को प्लोगों की checkbook यहाँ पर आप लोगों को free में per month 100 page का free में provide किया आता है otherwise अगर आप extra checkbook लेना चाहते हो तो उस case में आप लोगों को per page का 3 रुपए चार्ज देना होगा दोस्तों यहाँ पर जो भी charge आप लोगों को देना होता है उस पर दोस्तों आप लोगों को GST भी देना होता है तकरीमन यह GST 18% तक होता है और अगर आप अपने accounts को एक जग account दूसरे ब्रांच में transfer कर सकते हैं इसके अलामा दोस्तों आप पर मन्त 15 रुपए नान होम ब्रांच या अफिर अपने होम ब्रांच में cash deposit कर सकते हैं दोस्तों इसके अलामा अगर आप ऊपर cash deposit करना चाहते हैं तो उस case में आप लोगों को per thousand के उपर 0.75 पैसे charge देना होग आप लोग limit को cross ना करें इसके अलामा दोस्तों अगर हम maximum deposit की बात करें नान होम ब्रांच में तो यहाँ पर आप परड़े 5 लाख रुपए ही maximum deposit आप कर सकते हैं यहाँ पर दोस्तों अगर हम cash withdrawal की बात करें नान होम ब्रांच की तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बता जितने रुपए चाहें उतने रुपए आप निकाल सकते हैं यहाँ पर कोई भी limit नहीं है all limited है इसके अलामा दोस्तों यहाँ पर आप लोगो SMS alert पर कोई भी रुपेज नहीं देना होता है यहाँ पर बिल्कुल free होता है इसके साथ दोस्तों जो मैंने आप लोगों बताया EORGE monthly balance की इतना आप लोग को maintain करना होगा अगर आप उस 20,000 रुपए को maintain नहीं करते हैं तो first year तो maintain नहीं करते हैं तो कोई दिक्कर नहीं है thereafter यानी कि आप दूसरे year में भी आप maintain नहीं करते हैं तो उस case में आप लोग को per month 1000 रुपए पलस GST चार्ज देना होगा इसके अलामा दोस्तों अगर हम EFT और RTGS की बात करें तो यहाँ पर मैं आप लोग को बता दो कि आप अपने मुबाइल बैंकिंग या फिर इंटरनेट बैंकिंग के जरी बिल्कुल फिरी में EFT और RTGS कर सकते हैं यहाँ पर आप लोग कोई भी चार्जर नहीं देना होता है इसके अलामा अगर आप ब्रांच के जरी यह र्टी जीएस यह निई EFT करना चाते हैं तो इस पर आप लोग को चार्ज देना होगा दोस्तों यह चार्जर आप लोग को जो भी रेगुलर करेंट अकाउंट के ओप keeping charges आप लोगो पर financial year 550 रुपीज चार्ज देना होता है इसके अलामा दोस्तों अगर आप अपना current account close करवाना चाहते हो तो उस case में दोस्तों आप 14 दिन के पहले आप लोगो एक भी रुपीज नहीं चार्ज देना होगा अगर आप close करवाना चाहते हैं इसके अलामा अगर अगर आप close करवाते हैं तो उस case में आप लोगो 600 रुपीज चार्ज देना होगा जो कि यहां पर जोड़ करके आपसे लिया जाएगा तो दोस्तों आशा करता हूं आप लोगो यह वीडियो काफी ज्यादा पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वी यह वीडियो